साथियों, सेना को सशक्त करने के लिए बीते चार वर्षों में अनेक कदम उठाए गए हैं। दुनिया की बेस्ट टेक्नोलॉजी को भारतीय सेना का हिस्सा बनाया जा रहा है। सेना की क्षमता हो या फिर बहादुर जवानों के जीवन को सुगम और सरल बनाने का काम हो, बड़े और कड़े फैसले लेने का साहस इस सरकार में है और ये आगे भी बरकरार रहेगा। सर्जिकल स्ट्राइक से लेकर नेताजी से जुड़ी फाइलों को सार्वजनिक करने तक का फैसला हमारी ही सरकार ने लिया है। यहां मौजूद अनेक पूर्व सैनिक इस बात के भी साक्षी हैं कि दशकों से चली आ रही वन रैंक वन पेंशन की मांग को सरकार ने अपने वायदे के मुताबिक पूरा कर दिया है। इतना ही नहीं, करीब ग्यारह हजार करोड़ रुपए का एरियर भी पूर्व सैनिकों तक पहुंचाया जा चुका है, जिससे लाखों पूर्व सैनिकों को लाभ मिला है। इसके साथ साथ सातवें वेतन आयोग की सिफारिश पर जो पेंशन तय की गई है वो भी OROP one rank one pension लागू होने के बाद तय पेंशन के आधार पर बढ़ी है। यानी मोरे फौजी भाइयों को पेंशन पर डबल बोनांजा मिला है। ऐसे अनेक प्रयास पूर्व सैनिकों के जीवन को सरल और सुगम बनाने के लिए किए गए हैं। इसके अलावा सैनिकों के शौर्य को भावी पीढ़ियां जान पाए, इसके लिए नेशनल वॉर म्यूजियम कार्य भी अब आखिरी चरण पर पहुंच चुका है। साथियों, कल यानी 22 अक्टूबर को रानी झांसी रेजिमेंट के भी 75 वर्ष पूरे हो रहे हैं। सशस्त्र सेना में महिलाओं की भी बराबरी की भागीदारी हो, इसकी नींव भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने ही रखी थी।
देश की पहली सशस्त्र महिला रेजिमेंट भारत की समृद्ध परंपराओं के प्रति सुभाष बाबू के अगाध विश्वास का परिणाम था। तमाम विरोधों को दरकिनार करते हुए उन्होंने महिला सैनिकों की सलामी ली थी। मैं गर्व के साथ कह सकता हूं कि नेताजी ने जो काम 75 वर्ष पहले शुरू किया था, उसको सही मायने में आगे बढ़ाने का काम इस सरकार ने किया है। इसी 15 अगस्त को मैंने यहीं लाल किले से एक बड़ा ऐलान किया था। मैंने कहा था कि सशस्त्र सेना में शॉर्ट सर्विस कमीशन के माध्यम से नियुक्त महिला अधिकारियों को पुरुष समकक्ष अधिकारियों की तरह ही एक पारदर्शी चयन प्रक्रिया द्वारा स्थायी कमीशन दिया जाएगा। साथियों, ये सरकार के उन प्रयासों का विस्तार है जो बीते चार वर्षों से उठाए गए हैं। मार्च 2016 में नेवी में महिलाओं को पायलट के रूप में इंडक्ट करने का फैसला लिया गया था। कुछ दिन पहले ही नौसेना की छह जाबाज महिला अधिकारियों ने समंदर को जीतकर विश्व को भारत की नारी शक्ति का परिचय करवाया। इसके अलावा देश को पहली महिला फाइटर पायलट देने का काम भी इसी सरकार के दौरान हुआ है। मुझे इस बात का भी संतोष है कि आजाद भारत में पहली बार भारत की सशस्त्र सेनाओं को सशक्त करने, देखरेख करने का जिम्मा भी देश की पहली रक्षा मंत्री निर्मला सीतारामन जी के हाथ में है। साथियों, आज आप सभी के सहयोग से सशस्त्र बलों के कौशल और समर्पण से देश पूरी तरह से सुरक्षित है, समर्थ है और विकास के पथ पर सही दिशा में तेज गति से लक्ष्य को पाने के लिए दौड़ रहा है।